शहर भर में बीते कुछ दिनों से सपनल सोपकर नामक युवक द्वारा भंगार से बनाए गए रेसिंग कार की चर्चा चोरो शोरो से चल रही थी इस बीच बुद्वार को निखिल उंबर कर द्वारा पत्रपरी शिद लिगए जिसमें उन्होंने दावा किया कि ये रेसिंग कार उनके द्वारा पनाए गई है अब क्या है ये पूरा मामला आई देखते हैं इस रिपोर्ट में बीते कुछ दिवार को निखिल उंबर कर द्वारा पत्रपरी शिद लिगए जिस तरान उन्होंने दावा किया कि ये रेसिंग कार उन्होंने बनाई है उन्होंने बताया कि 2013 में मैंने ये कार बनाना शुरू किया था और अगस्ट में उसका अधिकांश काम पूरा हो गया था लेकिन थोड़ा काम बच्चा हुआ था हाला कि उनकी अच्छानत तबियत खराब हो गई और अंतितह 26 जनवरी 2018 में कार का फोस्ट ट्रायल सफलता से पूरा हुआ उन्हें कार को अपडेट कराना था इसे बीच 2020 में उनकी और से वर्कशॉप लिया किया जिसमें स्वपनिल सोप कर आया और वर्कशॉप में सीखने के दर्मियान उसने निखिल से कार मांगी और निखिल ने विश्वास रखते हुए कार दे दी लेकिन स्वपनिल ने निख मेरी तब्यत खराब होने के कारण मैंने वो 26 जनुवरी 2014 को रोड पे लाई थी जिससे वो काफी पॉपुलर हुई थी मीडिया में मुडिया में न्यूज में पेपर्स में सब जगे पब्लीश हुई थी गाड़ी उसके बाद मैं उसको अपडेट करने के लिए रखी थी गाड़ी मेरे पास मुझे उसमें यहने आट-ब्लीश साल पर जो गाड़ी में बनाया थी 2013 में उसको मुझे इलेक्टिक गाड़ी बनाना था इलेक्टिक पर चलानी के लिए एक कुछ तो भी यूनिक चाहिए था, इसलिए मुझे इलेक्टिक पर बनाना था तो मैंने उसी अफडेशन के लिए, अफडेट के लिए मैंने वो गाड़ी रखा था मेरे पास और उस बीच में मुझे काफी लोगों ने गाड़ी मंगे पर मैंने दी नी, इंजिनरीनिक स्टूडेंट ने भी मुझे प्रोजेक्ट के लिए मंगे थे, फिर भी मैंने उनको मना किया था, सोपने लिए मेरे वर्क्शोप में काम सिखने के लिए आया था, इसलिए मैंने उस मेरा थोड़ सा उसने विश्वा जिता और मैंने उसे गाड़ी चलानी के लिए गाड़ी का समझ आना चाहिए, इसके लिए मैंने उसको गाड़ी दिया, उसने गाड़ी में पेंटिंग किया, सर्विस किया, और उसके बाद में उसने गाड़ी 26 जानेवारी 2022 को अभी रोड सब मैंने खुद बनाया है तो यह कहीं तो भी गलत है महिनत कोई करे और उसका श्रेय कोई दूसरा ले यह कहीं नहीं मुझे गलत लगा इसलिए मैं आज पत्रकार भावन में प्रेस कांफरेंस रखी और मुझे यह बताना जरूरी हो गया था कि किसी की महिनत आप यूही नही सकते हैं बस मुझे हां मैं उसे पूछता हो कि तुने गाड़ी निकाला था मीडिया के सामने सब आया था वो मुझे बोलता है सर मैंने मैंने आपका नाम लिया था सर सर बोला था है उसकी बात वह सच है कि उसने बोला था कि सर ने मुझे गाइडेंस किया यह यह नहीं बता इस दोरान उन्होंने मांग की कि स्वपनिल मीडिया के सामने आए और इस बात को कबूल करे क्यामरपोसन माइकल के साथ तिदिश अहटवार बीसेन न्यूस नाखपूर